हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो Cmmss 2023 यानी कि मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना जो परीक्षा है वह 13 अगस्त को होने वाला है। आज 9 अगस्त है, 10, 11, 12, 13, 3-4 दिन बाकी है, 3 दिन बाकी है, चौथे दिन आप लोगों का एग्जाम है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में Cmmss Exam pass करने का कुछ ट्रिक, कुछ सीक्रेट शेयर करने वाला हूं। वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। और आज ही मैं अपने जो सेकंड चैनल है HDS Live, उस पर स्पेशली Cmmss का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का लाइव लेने वाला हूं। तो आप सभी लोग जो Cmmss का एग्जाम देने वाले हैं उस लाइव सेशन में जरूर जुड़िएगा। कम लोग रहेंगे, आप लोगों का हर एक का डाउट मैं क्लियर करने का पूरा कोशिश करूंगा। HDS Live YouTube channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, वहां से आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आज शाम 7 बजे लाइव आऊँगा, ठीक है। और कोशिश करूंगा अभी 3-4 दिन एग्जाम है तो डेली शाम 7 बजे स्पेशली फॉर Cmmss का तैयारी उसमें आप लोगों का करा दूं। तो देखिए सीक्रेट क्या है CMM पास करने का। तो बेसिकली हम लोग यहाँ पर एक मैप बनाएंगे कि किस तरीके से क्वेश्चन आता है, कितना कितना क्वेश्चन आता है, और मैं आप लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी दिखाऊंगा और लेबल दिखाऊंगा किस लेवल का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए यहां पर हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए Cmmss 2023 एग्जाम जो है वो आ, दो पेपर में होता है। पहला पेपर होता है मेट, मेंटल एबिलिटी टेस्ट, और दूसरा होता है SAT, scholastic aptitude test. MAT में आप लोगों का 30 क्वेश्चन आएगा, ठीक है, 30 क्वेश्चन, 30 क्वेश्चन पूछा जाएगा मेट में। मेट में बस नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन होता है, कुछ डायग्राम बना हुआ रहेगा, उसको देखना है, उसके बाद अगला डायग्राम क्या होगा ये बताना है। डायग्राम में कुछ पार्ट कटा हुआ रहेगा, मिसिंग रहेगा, उस डायग्राम में फुलफिल करना रहेगा, या कुछ सीक्वेंस दिया हुआ रहेगा 2 4 6 8, उसके बाद अगला क्या होगा, इस तरीके से। तो जो मेट है ये ज़्यादा हार्ड नहीं रहता है, आप 10-12 क्वेश्चन सोल्व कीजिएगा तो आराम से आपको पता चलने लगेगा कि मेट में किस तरीके से क्वेश्चन आता है। लाइव में मैं आप लोगों को मेट का भी कुछ क्वेश्चन दूंगा, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन दूंगा, इससे आपको आइडिया लगेगा, लेवल पता चलेगा क्वेश्चन का, ठीक है। तो लाइव में जुड़ना मत भूलिएगा। अब देखिए सेट, सेट बेसिकली 1 2 3 4 5, 5 सब्जेक्ट को कंबाइन करके सेट क्वेश्चन प्रिपेयर किया जाता है, जिसमें इंग्लिश सब्जेक्ट है, मैथ सब्जेक्ट है, साइंस है, एसएसटी है और हिंदी है।
मैथ पर मैंने वीडियो बना दिया है, साइंस पर वीडियो बना दिया है, हिंदी इंग्लिश पर वीडियो बना दिया है, बस एसएसटी आई थिंक बच गया है, ठीक है। चारों पर मैंने वीडियो बना दिया है, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, तो उस वीडियो को भी देखना मत भूलिएगा। देखिए इंग्लिश में भी टोटल आपका 30 क्वेश्चन पूछा जाएगा, 30 क्वेश्चन पूछा जाएगा। मैथ में भी टोटल 30 क्वेश्चन पूछा जाएगा, साइंस में भी टोटल 30 क्वेश्चन, एसएसटी में भी 30 क्वेश्चन और हिंदी में भी 30 क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर टोटल देखें तो देखिए यहाँ पर 1 2 3 4 5 6, 6 तिया 18, टोटल 180 प्रश्न पूछे जाते हैं। और जो क्वेश्चन है ये 8 क्लास पर बेस्ड रहता है, ठीक है। 8 क्लास आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए, आराम से आपका निकल जाएगा, ठीक है। तो आपको पता चल गया क्वेश्चन कहाँ से आता है, क्लास 8 से, ठीक है। क्लास 8 से क्वेश्चन पूछा जाता है, टोटल 180 प्रश्न पूछा जाएगा। Hindi, SST, science, math, English सभी से 30 प्रश्न पूछे जाएंगे और मैथ से भी 30 प्रश्न पूछे जाएंगे। अब मैं आप लोगों को कुछ एग्जाम्पल दिखाता हूं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, ठीक है। वैसे जब लाइव शाम 7 बजे होगा उस वक्त भी आप लोगों को मैं दिखाऊंगा। उससे पहले और एक चीज़, अगर आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है, कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, तो भी आप लाइव पर आ जाइएगा, वहां पर मैं एडमिट कार्ड कोशिश करूंगा अपने तरीके से अपना बेस्ट देकर आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर दूं, ठीक है। तो जिनका एडमिट कार्ड प्रॉब्लम हो रहा है वह भी लाइव पर जरूर आइएगा। तो देखते हैं हम लोग, चलिए 1 मिनट, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप लोगों को मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ। देखिए बहुत ही इजी इजी क्वेश्चन पूछा जाता है। 1 मिनट, ये नो कहाँ चला गया, 1 मिनट, या मिल गया क्वेश्चन। ओके, सो ये रहा, खुल जा भाई। हाँ देखिए अभी आप लोगों के सामने 2022 का क्वेश्चन मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं। ये देखिए 2022 का क्वेश्चन। अगर हम लोग मेट को देखें, ठीक है, मेंटल एबिलिटी टेस्ट, तो देखिए किस तरीके से क्वेश्चन आता है। यहां पर देखिए, यहां पर देखिए पहला क्वेश्चन मैं आप लोगों को बता दूं, फुट है मैन, ठीक है, तो यहां पर हुप यानी कि हिंदी में देखें तो पैर आदमी का, तो खुर, खुर किसका होता है? कुत्ता, खरगोश, बिल्ली, गाय। खुर किसका होता है? गाय का, ऑफ कोर्स, ठीक है। खुर यानी कि घोड़ा जब दौड़ता है तो घोड़ा का जो पैर में रहता है इस तरीके से, उसको खुर कहते हैं।
इस तरीके से पैर है, कुछ ज़्यादा ही पतला हो गया, हम्म, इस तरीके से पैर है, तो नीचे हल्का सा ब्लैक कलर का इस तरीके से आप देखते होंगे रहता है, इस तरीके से। यही जो ब्लैक कलर दिख रहा है यही इसका खूर रहता है। तो गाय में भी रहता है ये और घोड़ा में भी रहता है, ठीक है। इसी तरीके से क्वेश्चन आएगा। अब अगला हम लोग एक और एक देख लेते हैं अलग कोई सब्जेक्ट का, जैसे कि ये देखिए यहाँ पर साइंस का क्वेश्चन है, सबसे अच्छा विद्युत का चालक। ये क्लास एट का क्वेश्चन है। सबसे अच्छा विद्युत का चालक क्या होता है? चांदी होता है, चांदी। और अगला क्वेश्चन अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर देखिए, कौन सी धातु वायु, जल तथा एसिड से संक्षारित नहीं होती है? तांबा, जस्ता, एल्युमिनियम, सोना। सोना संक्षारित नहीं होती है, इसलिए इसका मूल्य ज्यादा है। बहुत इजी क्वेश्चन है। अगर मैथ का मैं आप लोगों को क्वेश्चन दिखाऊं तो आप बोलिएगा इतना इजी क्वेश्चन। इस तरीके से एक क्वेश्चन आया था 2022 में, पूछा जा रहा था कि ये क्या है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा व्हाट इज दिस. ये जो शेप है ये शेप को क्या कहते हैं, ठीक है। उसके बाद अगला आया था इस तरीके से, इस तरीके से, इस शेप को कौन सा शेप कहते हैं, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, इसको क्या कहते हैं। इस तरीके से क्वेश्चन बहुत ही इजी इजी पूछा जाता है। तो आप लोग हर एक सब्जेक्ट में 30-30 क्वेश्चन का टारगेट लेकर चलिएगा। 30 में से कम से कम आप 20 बना लिए तो आपका स्कॉलरशिप आपके हाथों में, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। शाम को 7 बजे मिलते हैं HDS Live पर। डिस्क्रिप्शन पर नीचे आपको लिंक मिल जाएगा HDS Live channel का, सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब मैं लाइव आऊँ तब आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ऑल पर क्लिक कीजिएगा ताकि इस तरीके का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you for watching video, have a good day.